नमस्कार, सलाम। NewsClick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। आज हम एक अहम मुद्दे पर बात करने के लिए आए हैं। मुद्दा है पूर्व सीवीसी और सीबीडीटी प्रमुख के वी चौधरी का रिलायंस कंपनी से जुड़ने का। हमारे साथ हैं आर्थिक पत्रकार परंजॉय गुहा ठाकुरता। परंजॉय जी, पूर्व सीवीसी और सीबीटी प्रमुख वी के चौधरी के वी चौधरी एक स्वतंत्र निदेशक के तौर पर भारत की सबसे अमीर कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज के बोर्ड में शामिल हुए हैं।
धन्यवाद मुकुल जी।
इस सब का क्या मतलब समझा जाए?
देखिए, ये भूतपूर्व जो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, जो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं, के वी चौधरी, कोसा राजू वीरैया चौधरी, आंध्र प्रदेश का रहने वाले हैं। ये एक बहुत ही विवादित व्यक्ति हैं। क्यों हम बताएंगे आपको। मगर शुक्रवार का दिन शाम के समय मुंबई का जो शेयर बाजार है, स्टॉक एक्सचेंज है, वहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जो भारतवर्ष के निजी कंपनी में सबसे बड़े हैं, जिसका चेयरमैन अध्यक्ष है Mukesh Ambani, जो भारतवर्ष के सबसे अमीर व्यक्ति है, इन्होंने एक घोषणा किया कि के वी चौधरी जी को रिलायंस इंडस्ट्रीज में नॉन एग्जीक्यूटिव एडिशनल डायरेक्टर, यानी कि गैर कार्यकारी अतिरिक्त निर्देशक बनाया गया है।
यानी ये स्वतंत्र निदेशक को ये नाम दिया जाता है।
चौधरी जी इंडियन रेवेन्यू सर्विस यानी कि भारतीय राजस्व सेवा में उन्नीस सौ अठहत्तर बैच के हैं और उन्होंने, जैसे आपने बताया, जो केंद्रीय सतर्कता जो आयुक्त है, इसमें वो अध्यक्ष थे जून 2015 से जून 2019।
आयुक्त जी जी
उस उससे पहले इन्होंने सीबीडीटी का chairman, CBDT Central Board of Direct Taxes, यानी कि केंद्रीय, दैट्स राइट, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, जिसके अंदर आयकर विभाग है।
केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, हाँ
उसी समय उनका जब नियुक्त किया गया था, सबसे उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय हमारे जो है Supreme Court, एक याचिका सुने थे और बहुत लोग उसके विवाद किया था और बहुत लोग उसी समय, तो भारतीय जनता पार्टी का सांसद भी थे उस समय, राम जेठमलानी, उस, उस समय वो भारतीय जनता पार्टी में थे, और डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी, तो उन्होंने बोला कि इनको आप, ये बहुत ही एक संवेदनशील पद है, इनमें मत बताइए।
जी
वो पहला बार एक IRS ऑफिसर जो भारतीय राजस्व सेवा का है, उनको ये पोस्ट मिला, सीवीसी चेयरमैन।
जी
इससे पहले नहीं नहीं बहुत सारे कारण क्यों अपोज किया वो भी हम बताएंगे, मगर इससे पहले सीवीसी का जो चेयरमैनशिप जो है, जो अध्यक्षता है, सिर्फ IAS अधिकारी को मिला था, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के।
मतलब तब उन्होंने अपोज किया ये जी
ये पहला बार आप एक IRS यानी कि भारतीय राजस्व सेवा का अधिकारी को मिला। तो आप क्यों ये विवादित है उस समय आप चले जाइए क्यों?
उस समय चौधरी जी दो बड़े बड़े केस थे। आदित्य बिरला ग्रुप के ऊपर आयकर आयकर विभाग ने छप्पा लगाया, सहारा ग्रुप में भी आयकर विभाग छप्पा लगाया, बहुत सारे कागज कागजे इनको मिला।
जी।
इसमें एक बहुत ही एक संवेदनशील एक कागज थे और लगता है उसमें कि किसी ने घूस दिया, बहुत सारे हमारे बड़े बड़े राजनेता को उसमें नाम आया था अपना।
जी।
मध्य प्रदेश का उस समय का मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी, छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री रमन सिंह, डॉक्टर रमन सिंह, और भारतीय जनता पार्टी का महाराष्ट्र का जो ट्रेजरर था शाइना एनसी, और वहाँ पे नहीं, उस दिल्ली का भूतपूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित का नाम आया, और सबसे बड़ा प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi, उस समय वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे। मगर ये सारे केस खत्म हो गया, बंद हो गया। और उस समय Supreme Court की हमारे जो सबसे जो उच्च जो न्यायालय है उन उनका एक खंडपीठ, एक बेंच, जस्टिस अरुण मिश्रा ने केस डिसमिस कर दिया, खारिज कर दिया।
जी।
मगर चौ, चौधरी जी जिस समय Central Board of Direct Taxes का चेयरमैन थे, ये सारे जांच देख रहे थे और भी बहुत सारे जांच देख रहे थे और बहुत सारे आरोप उस समय भी थे। और ये ये कहा कि उस समय जो हमारे सीबीआई है, जो जो केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो है, CBI, Central Bureau of Investigation, उनका जो आ, जो जांच चल रहे थे उस समय, रंजीत, वहाँ का निर्देशक उस समय रंजीत भूषण थे। उस समय एक स्टॉक गुरु स्कैम, उसमें आयकर विभाग का कोई ऑफिशियल का आ, जो भूमिका था वो जांच कर रहे थे। मोइन कुरैशी जो मांस निर्यात करते थे, वो सारे केस में चौधरी जी से बार बार। तो उस समय प्रशांत भूषण जो हमारे जो एडवोकेट है, एक तरह से वो एडवोकेट सिर्फ नहीं, एक्टिविस्ट भी है, वो कार्यकर्ता भी है, राजनीतिक कार्यकर्ता और वकील, उन्होंने भी ये सारे चीज़ों का और कॉमन कॉज करके एक संस्था है, एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, और मैं पहले ही बता देता हूँ कॉमन कॉज का गवर्निंग काउंसिल में मैं हूँ।
जी।
ये सारे चीज़ उठा, ख़त्म वहाँ पे नहीं हुई थी, और भी बहुत सारे विवादित विषय आ गया। और 2018 में जिस समय सीबीआई का निर्देशक आलोक वर्मा के साथ उनका जो अतिरिक्त निर्देशक राकेश अस्थाना के बीच झगड़ा चल रहे थे, उस समय Supreme Court, सर्वोच्च अदालत है भारतवर्ष के, एक आदेश किया कि एक वहाँ का एक जस्टिस थे, रिटायर्ड जस्टिस ए के पटनायक, वो सेवानिवृत्त करने के बाद ये न्यायाधीश को उन्हीं का नियंत्रण में ये जांच चला। और उस समय आलोक वर्मा जी भी आरोप लगाया कि जिस तरह से के वी चौधरी जी उनसे सवाल उठा रहे थे, लगा कि वो पहले से ही ठीक कर लिया कि मैं दोषी हूँ, आरोपी नहीं हूँ। तो इसी सारे कारण के लिए
नहीं तो मैं यहीं पर आ रहा था कि जैसे इतने संवेदनशील और इतने महत्वपूर्ण पदों पर चौधरी साहब रहे, के वी चौधरी। इससे पहले हमने देखा कि एसबीआई की हेड जो रही अरुंधति भट्टाचार्य, वो भी रिलायंस में एक स्वतंत्र निदेशक के तौर पर शामिल हुए। इतने महत्वपूर्ण पदों पर बैठे हुए लोग जब एक निजी कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में शामिल होते हैं तो उसका क्या आ, मतलब होता है, मैं जानने की कोशिश कर रहा हूँ। कितना संवेदनशील और कितना नाजुक मसला है ये।
देखिए, इसके ऊपर सवाल उठता है जरूर। लोग पूछ रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति को क्यों अंबानी जी रिलायंस इंडस्ट्रीज में निर्देशक बनाया। और देखिए, ये आज हमारे देश में जो बड़े बड़े पूंजीपति है और जो राजनेता है, मैं समझता हूँ इन दोनों के बीच एक गठबंधन है। और दुख की बात है कि इसमें हमारा न्यायालय भी आ गया। इस विषय के ऊपर मैंने एक किताब भी लिखा था सौर्य मजुमदार के साथ, Loose Pages, uh, Court Cases That Could Have Shaken India, Recalling the Birla Sahara Papers and Kalikho Pul's Suicide Note.
जी
Uh, तो मैं कहना चाहता हूं कि अगर सचमुच भारत सरकार पारदर्शिता में विश्वास करते हैं तो ये सारे जो इससे लोगों को uh, जब हमारे पूंजीपति उनके कंपनी को निर्देशक बुला लेते हैं तो आश्चर्य होने का कारण नहीं है।
जी, वही मुझे मैं कह रहा हूँ कि जैसे आपने बताया कि निजी कंपनी और राजनेता, इनका गठबंधन हो गया और ये ब्यूरोक्रेसी और इतने बड़े बड़े पदों पर बैठे हैं हमारे अफसर, जब इनके मातहत आ जाते हैं तो फिर आ, हमारी आ, आ, उस स्थिति में किस तरह से सबको देखा जाए? और
देखिए, ये गठबंधन क्यों है, कौन मदद करते हैं? ये सरकारी अफसर मदद करते हैं। जैसे बड़े बड़े ऑफिसर्स होते हैं जो अन्वेषण, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, आयकर विभाग और भी बहुत सारे जितने केंद्रीय जांच एजेंसी है जो ये सारे चीज़ देखते हैं। चौधरी जी एक समय जो एसआईटी है, स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम, जो जो विशेष जो जांच का जो एक टीम था जो Supreme Court ने, वो उन्हीं का मेंबर भी था, काला धन के ऊपर इन्होंने देखा और बहुत सारे अत्यंत संवेदनशील केस उन्होंने हैंडल किया।
जी जी।
जिस समय उन्होंने सीबीडीटी या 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 Central Board of Direct Taxes, जो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का जो मेंबर इन्वेस्टिगेशन था, जो जो सारी जांच कर रहे थे, जैसे नितिन गडकरी जी की संपत्ति ज़्यादा है कि नहीं, कांग्रेस का जो हिमाचल प्रदेश आ, आ, हम पूर्व मुख्यमंत्री हाँ वीरभद्र सिंह का केस भी इन्होंने देखा।
जी जी वीरभद्र, हाँ जी पूर्व मुख्यमंत्री, हाँ वीरभद्र सिंह जी
तो इन लोग के पास बहुत जानकारी होते हैं।
जी, वही मैं कह रहा हूँ कि ऐसे जानकारी वाले व्यक्ति, ऐसे संवेदनशील पदों पर रहने वाले व्यक्ति जब निजी कंपनी, तो इसमें क्या हित प्रभावित नहीं होंगे देश के और कंपनी के?
<laughs> ये आपका राय है, मैं आपके साथ सहमत हूँ। मैं देखिए, उस समय भी जब उनको नियुक्त किया गया था, लोग लगा था कि जिस समय चौधरी जी सीबीडीटी का चेयरमैन था, ये सारे कागजें उनके पास आ गए थे, सारे सबूत उनके पास आए थे, मगर उस समय उन्होंने सीबीआई के साथ नहीं दिया, एसआईटी के साथ नहीं दिया। क्यों नहीं दिया, ये सवाल उठाया। वो कह सकते हैं कि हम हमारा जांच चल रहे थे, हमारा जांच के बाद कर सकते हैं। देखिए, सब कुछ ये सारे जो भी लोग सिद्धांत लेते हैं, जैसे जस्टिस अरुण मिश्रा जी, वो भी कारण दिखाया कि इसमें कोई केस नहीं है, इसीलिए हमने याचिका को खारिज कर देते हैं। मगर जब ऐसे विवादित व्यक्ति एक निजी कंपनी का निर्देशक बन जाते हैं, ये स्वाभाविक है कि लोग कुछ प्रश्न उठाएंगे।
जी, तो सवाल तो हैं और मैं इसी नोट पर ये बात भी यहीं ख़त्म करना चाहूँगा कि सवाल हैं, लेकिन आपने कहा कि जैसे पारदर्शिता होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, जो हमारे लोकतंत्र के लिए बहुत, उसकी सेहत के लिए बहुत सही भी होगा। फिलहाल इस पर बातचीत और आगे भी रहेगी, लेकिन फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।